आकाशवाणी मुंबई केंद्र प्रस्तुत कर रहा है नाटक अग्निस्नान। लेखक संजीव निगम और प्रस्तुत करती tanuja kande. तो आइए सुनते हैं नाटक अग्निस्नान।
संभल कर महाराज, संभल कर चलें।
हाँ हाँ, संभवतः यही वो शिला है। हाँ, यही तो है।
<laughs> तीन वर्ष हो गए आपको महाराज, प्रातःकाल में इसी शिला पर बैठते हुए। इस पर भी हर प्रातः आप इसे ढूंढते हुए संशयग्रस्त रहते हैं।
जिसका पूरा जीवन संशयग्रस्त रहा हो, उससे और क्या अपेक्षा करेंगी आप?
लगता है मेरे विनोद से महाराज को कष्ट पहुंचा है।
<laughs> छोड़ो इसे। देखो प्रातःकाल की ये बेला कितनी सुहावनी लग रही है। आह, प्रकृति जब पक्षी के स्वर में ममतामयी पुकार देती है तो यूं लगता है मानो सारे दुखों पर किसी ने सुख की छाया कर दी हो।
महाराज काव्य प्रेमी हो रहे हैं। क्षमा करें महाराज, मैं पुनः विनोद कर उठी।
यदि गांधार के राजकुमार की बहन विनोद नहीं करेगी तो कौन करेगा?
ये विनोद नहीं, आप व्यंग कर रहे हैं गुरुराज।
ये अनुज बधू कुंती कहाँ है?
जल लाने के लिए नदी पर गई है।
धन्य है ये शीलवान नारी, समस्त सुखों को स्वेच्छा से त्याग कर यह हम असहायों की सेवा करते हुए कितना कष्टमय जीवन व्यतीत कर रही है।
वो स्वयं हमारे साथ आई थी, किसी ने विवश तो नहीं किया था उसे। भला उसे विवश कर भी कौन सकता था? विश्व विजयी पांडवों की माता है वो।
आह, आह,
क्या हुआ, क्या हुआ महाराज?
कुछ नहीं गांधारी, कुछ नहीं। अठारह वर्ष हो गए, किंतु आज भी कुरुक्षेत्र का नाम एक भयानक शूल बनकर हृदय को व्यथित करता रहता है। कल रात भी
कल रात भी क्या हुआ था? कल रात?
कल रात भी संपूर्ण समय कानों में तलवारों की खनखनाहट, हाथियों का चिंगाड़ना, रथों के पहियों की ध्वनि गूंजती रही, गूंजती रही और गूंजती ही रही। आह, आह, और गूंजती रहे अपनी मृत पुत्रों, परिजनों की पुकारें।
ओह,
ऐसा लगता था मानो वे स्वर मुझे लक्ष्य करके पूछ रहे हों, ये सब क्यों हुआ, क्यों?
जाने दीजिए महाराज, जाने दीजिए।
क्या कहा था संजय ने? युद्ध के दिनों में पांडवों की निरंतर विजय के समाचार सुनने पर जब मैं पश्चाताप से व्याकुल था तो उसने कहा था,
राजन, अब पछताने से क्या लाभ? अपनी नेत्रहीनता को ढाल बनाकर आप अपने पक्ष के अन्याय पर अपनी मूक सहमति की मोहर लगाते रहे थे। अब आपका शोक करना वैसा ही है जैसे पानी सूख जाने पर बाँध लगाना। जब कुंती पुत्रों को जुए के लिए आमंत्रित किया गया था, तब आपके विवेक ने उसे क्यों नहीं रोका? आप राजा थे, कुरुवंश के पालक थे। यदि आपने न्याय का पक्ष लिया होता तो आप इस दारुण दुख से बच गए होते। चाटुकारों से घिरा तीक्ष्ण दृष्टि राजा भी दृष्टिहीन हो जाता है। फिर आप तो क्षमा करें महाराज, आप तो जन्म से ही।
ऐसा कहा संजय ने?
ठीक ही तो कहा था उसने गांधारी। समस्त विश्व जानता है कि कुरुवंश का अग्रज पुरुष महाराज विचित्रवीर्य का ज्येष्ठ पुत्र धृतराष्ट्र जन्मांध है।
किंतु इस जन्मांधता के लिए आप दोषी नहीं हैं स्वामी।
नेत्रों की अंधता के लिए न सही गांधारी, किंतु अंतर्मन की अंधता के लिए अवश्य दोषी हूँ। काश महाराज विचित्रवीर्य स्वयं अपनी संतान के जनक होते तो संभवतया धृतराष्ट्र का जन्म ही नहीं होता, और अगर होता भी तो वो नेत्र ही न होता।
महाराज, आयु के अंतिम पड़ाव पर आकर इन बातों का क्या अर्थ है? अतीत की गहरी घाटियों में लुढ़के पलों के पत्थरों को ऊपर से देखा तो जा सकता है, किंतु उन्हें वापस उठा लाना संभव नहीं महाराज।
यह ठीक है गांधारी, यह ठीक है, किंतु मैं आज तक एक प्रश्न का उत्तर नहीं खोज पाया हूँ। माता की कुछ पलों की व्यवस्था मेरे लिए जीवन भर की व्यवस्था बन गई, पर जिस ऋषि का मैं अंश हूँ उसके गुणों ने मेरे अंदर प्रवेश करके मुझे आलोकित क्यों नहीं किया?
कौन? कुंती?
प्रणाम दीदी, प्रणाम ज्येष्ठ श्री।
प्रसन्न रहो।
प्रसन्न रहो। आज जल लाने में बहुत विलंब हुआ कुंती।
क्या करूँ दीदी, शरीर की ऊर्जा धीरे धीरे नष्ट होती जा रही है।
ओह, ओह, क्या करूँ मैं, हर बात में असहाय रह जाता हूँ। यहाँ दुर्गम जंगल में भी मुझ पुरुष को तुम दोनों का सहारा देने की बजाय तुमसे सहारा लेना पड़ रहा है।
आप शोक न करें ज्येष्ठ श्री।
अरे जिसके जीवन की एकमात्र पूंजी ही शोक हो, वो भला उससे कैसे बच सकता है कुंती?
कौन कौन है?
कोई नहीं जयश्री, हिरण है, आपका प्रिय श्याम। वही श्याम हिरण जिसे आप प्रतिदिन संध्या काल अपनी गोद में बिठाते हैं।
<laughs> और क्या आप समझे थे कोई चोर आया है? भला बेचारे को क्या मिलेगा हमारी कुटिया से? भरपेट खाना भी ना खा पाएगा।
<laughs> वैसे भी पुत्र युधिष्ठिर के सुशासन में अपराधियों के लिए कोई स्थान नहीं है।
वो तो तुम्हारे ज्येष्ठ श्री के शासनकाल में भी न था। इतना कड़ा प्रशासन चलाता था पुत्र दुर्योधन।
शांत शांत हो जाओ गांधारी,
मैं तनिक लकड़ियां ले आऊं भीतर जंगल से। अरे संजय जो लकड़ियां रख गए थे समाप्त हो आई हैं।
तनिक विश्राम कर लो कुंती।
नहीं जयश्री, वरना भोजन में विलंब हो जाएगा।
कितना ध्यान रख रही है ये हमारा, वरना चाहती तो ये वहां हस्तिनापुर में पूर्ण राजकीय वैभव के साथ रह सकती थी।
आपको स्मरण है आर्यपुत्र, जब कुंती हमारे साथ जंगल की ओर प्रस्थान करने लगी थी तो युधिष्ठिर कितना विचलित हो गया था।
हाँ हाँ, अच्छी तरह से स्मरण है। व्याकुल होकर कहने लगा था, मां तुम वन में क्यों जा रही हो? तुम्ही ने हमें आशीर्वाद देकर युद्ध के लिए भेजा था, अब तुम ही हमें छोड़कर वन जाने लगी। उसका गला भर आया था।
हाँ, किंतु उसके इतने आग्रह करने पर भी कुंती अपने निश्चय पर अटल रही। कहने लगी, मैं बहन गांधारी की सेवा टहल करती हुई तपस्या करूंगी और समय आने पर शरीर त्याग करके तुम्हारे पिता के पास पहुंच जाऊंगी।
हाँ, यही क्यों? जब मैंने अपने वन प्रस्थान का निर्णय सुनाया था तभी युधिष्ठिर कैसा व्याकुल हो उठा था। अंजलिबद्ध हो सामने खड़ा था, कुछ बोल नहीं पा रहा था। और जब बोला तो उसने कहा, यदि आप वन जाएंगे तो मैं भी आपके साथ ही चलूंगा। आपके वन में चले जाने पर मैं इस राज्य को लेकर कौन सा सुख भोगूंगा? कुछ भी हो गांधारी, पांडवों ने परिवार के अग्रजनों तथा गुरुजनों की मर्यादा का सदैव ध्यान रखा।
और क्या मेरे पुत्रों ने नहीं रखा था?
हाँ,
क्या उन्होंने ये जानते हुए भी कि भीष्म, द्रोण व शल्य पांडवों के प्रति कोमल भावनाएं रखते हैं, उन्हें युद्ध में सेनापति नहीं बनाया था?
उनके नेतृत्व में युद्ध नहीं लड़ा था? कर्ण व पितामह भीष्म के विवाद को देखते हुए क्या उसने पितामह का सम्मान रखने के लिए अपने अभिन्न मित्र व अपरिमेय धनुर्धर कर्ण को दस दिवस तक युद्ध क्षेत्र से दूर नहीं रखा था?
हाँ हाँ, ये सब उचित है, किंतु काश उन्होंने तुम्हारे भ्राता शकुनि के प्रति अतिरिक्त सम्मान व्यक्त न किया होता।
महाराज, कुरुवंश की भूलों के लिए मेरे भ्राता पर आरोप लगाना उचित नहीं है।
कुरुवंश की भूल या तुम्हारे पुत्र दुर्योधन की भूल?
क्या दुर्योधन उस समय था जब महाराज शांतनु ने महारानी सत्यवती से विवाह के लोभ में अपने पराक्रमी पुत्र भीष्म को आजीवन ब्रह्मचर्य के लिए शिकंजे में कस दिया था? क्या दुर्योधन उस समय था जब कुरु राजकुमार भीष्म अपने सौतेले भाई विचित्र वीर्य के लिए काशीराज की पुत्रियों का अपहरण कर लाए थे? और जब ज्येष्ठ भाई के जन्मांध होने की आड़ लेकर उसके अनुज को राज सिंहासन पर बैठा दिया गया था, तब
बस बस गांधारी, बस।
बस क्यों महाराज, बस क्यों? यदि कुरुकुल में ये अन्याय न होता तो मेरा पुत्र राजगद्दी से वंचित न होता और न होता ये महाभारत। मेरे भाई ने अपने भगिनी पुत्र के प्रति हुए अन्याय का समाधान करने की ही चेष्टा की थी।
पर इस चेष्टा का अंत?
शांत शांत, कुंती के पैरों की आहट सुनाई दे रही है। उसके समक्ष ऐसी बातें ना करें महाराज।
ओह, सूर्य कितना ऊपर चढ़ाया है।
बैठो कुंती, तनिक विश्राम कर लो।
नहीं नहीं दीदी, अभी रसोई करनी है।
रहने दो, आज फल कंदमूल ही खा लेंगे। तुम हमारा इतना ध्यान रखती हो कि हमें लज्जा आने लगती है।
दीदी ऐसा क्यों कहती हो? मेरी सेवा यदि आपको सुख पहुंचाती है तो मैं ऐसा क्यों ना करूं? आपके दुखों को कुछ कम करके मेरे हृदय पर पड़ा बोझ कुछ कम होता है।
अब शरीर में वो सामर्थ्य नहीं रहा, वरना मैं यहीं बैठे बैठे शब्द भेदी बाण से शिकार कर देता। रसोई बनाने की समस्या ही नहीं रहती।
अब आप तपस्वी हैं महाराज। <laughs> वो क्षत्रियों वाले भोजन का विचार भी मन में मत लाइए।
और दीदी, जयश्री ने यहाँ के सभी पशु पक्षियों से इतने स्नेह संबंध बना रखे हैं कि शिकार करते भी तो किसका करते। <laughs>
हमारे हृदय में दुख का इतना स्थायी निवास हो गया है कि स्वयं की हंसी के स्वर पर स्वयं को ही विश्वास नहीं होता।
चलिए महाराज, भीतर चलें। सूर्य की तीव्रता बढ़ रही है।
हाँ, भले ही मुझे दिख न सकता हो, किंतु अनुभव तो होता है ना।
सूर्य वास्तव में इस समय कुरुक्षेत्र के युद्ध के दिनों सा चुभ रहा है, जब हर नया सूर्यास्त एक नए विनाश का संदेश लेकर आता था। चलो हम एक दूसरे को सहारा दें गांधारी।
और हमें सहारा देगी कुंती।
आइए दीदी। मन को कितना शांत करने की कोशिश कर रही हूँ सुबह से, पर यह है कि नियंत्रण में ही नहीं आ रहा। सुबह नदी में बहती हुई टोकरी को देखा और और कर्ण की याद आ गई। ऐसी ही ऐसी ही टोकरी में रखकर बहाया था उस नवजात शिशु को। मैं ममताहीन निष्ठुर कैसे हो गई थी। लोकलाज के डर से मैंने अपने प्रथम पुत्र को गंगा की भेंट चढ़ा दिया। कर्ण, मेरा भाग्यहीन पुत्र, अपने भाइयों के हाथ मारा गया। उसकी हत्या का दोष किस पर है? मुझ पर? हाँ, मुझ पर। अगर मैं युद्ध से पूर्व उसके जन्म की घटना न बताती तो क्या वो युद्ध में यूं ही निर्बल पड़ता? जो व्यक्ति हथियारों के युद्ध में सहज ही जीत जाता, उसे भावनाओं के युद्ध में उसकी अपनी माता ने ही हरा दिया। कर्ण, पुत्र।
प्रणाम छोटी भाभी। लगता है आप अपने आप से बातें कर रही थीं।
अरे मंत्रीवर संजय आ गए हस्तिनापुर से?
जी,
क्या समाचार लाए हैं वहां से?
वहां पर सब कुशल हैं। आपको प्रणाम भिजवाया है। महाराज युधिष्ठिर आपकी तथा महाराज धृतराष्ट्र एवं बड़ी भाभी गांधारी की कुशलता को लेकर चिंतित थे।
अब जीवन की इस विदा बेला में हमारी चिंता क्या करनी।
महाराज और बड़ी भाभी दिख नहीं रहे हैं, कहां गए वो?
संध्या वंदन करने नदी के तट पर गए हैं।
अच्छा, हाँ,
संजय, मुझे महाराज आज फिर काफी दुखी लगे।
ये कोई नवीन बात नहीं है छोटी भाभी। महाभारत युद्ध की नींव खोदते समय महाराज ने अपने लिए भी दुखों की गहरी खाई खोद ली थी।
कितना समझाया था मैंने और विदुर ने, पर महाराज तो पुत्र प्रेम के कोल्हू में बैल की तरह जुते हुए थे।
हाँ, यही तो आश्चर्य है कि राजकार्य के लिए मंत्रियों से सलाह करने की अपेक्षा महाराज पूरी तरह से दुर्योधन पर आश्रित हो गए थे। अनुभवी मंत्रियों का स्थान भला एक अनुत्तरदायी युवक का अल्हड़पन कैसे ले सकता था?
बहु द्रौपदी के भरी सभा में अपमानित होने के बाद जब महाराज दुखी रहने लगे थे, तब भी उन्हें कुल वधु के अपमानित होने का दुख इतना न था जितना कि पांडवों से बैर होने का। मैंने तब भी महाराज से स्पष्ट शब्दों में कहा था, महाराज, जिसका नाश होना होता है उसकी बुद्धि फिर जाती है। प्रारब्ध को जिसे दंड देना होता है वो उसका विवेक हर लेता है, जिससे वो भलाई के भ्रम में बुराई कर बैठता है और अपने आप ही विनाश के गड्ढे में गिर जाता है।
क्या सचमुच तुमने इतने स्पष्ट शब्दों में उन्हें चेताया था?
हां भाभी, सच। मैं तथा विदुर दोनों ही धर्म सम्मत बातें निर्भीक रूप से कहते थे, किंतु महाराज हमारी इन बातों से ऊब जाया करते थे। चाटुकारिता तथा स्वार्थ, ये दोनों किसी भी राजा के लिए विनाश की सीढ़ियां हैं। काश कि ये बात महाराज समझ सकते हैं। भाभी, नेत्रहीन राजा के साथ काम करना उतना कष्टकर नहीं है जितना किसी दृष्टिहीन राजा के साथ काम करना।
अच्छा संजय, ये तो बताओ कि महाभारत का युद्ध वर्णन सुनाते हुए सब कुछ यथास्थित बता देते थे उन्हें?
हाँ,
उनके पुत्रों की मृत्यु का वर्णन देते हुए तुम्हें घबराहट नहीं होती थी?
होती थी भाभी, होती थी। कभी कभी तो इतना संकोच होता था कि जिह्वा रुक जाती थी, पर मेरे ना बोलने पर वे किसी बड़े विनाश की कल्पना करके झटपटाने लगते थे और मैं मैं अभिशप्त था अशुभ पीड़ादायक सत्य बोलने के लिए।
ऐसा ना कहो संजय।
कैसे ना कहूं भाभी, कैसे ना कहूं। भूमि पर पड़े घायल दुर्योधन के सिर पर जब भीमसेन ने लात से प्रहार किया था, उसका वर्णन किस दृढ़ हृदय से मैंने किया होगा, आप समझ सकती हैं। किंतु भाभी, मैं मौन रहा। एक जगह मैं मौन रहा। मैं इतना साहस नहीं जुटा पाया कि उस दृष्टिहीन पुत्र मोहग्रस्त राजा को यह बता सकूं कि तुम्हारे प्रिय पुत्र के घायल शरीर को जंगली पशु घेरे खड़े हैं, ताकि उसकी मृत्यु होते ही वे उस महाबली के शरीर को नोच खाएं।
शांत संजय, शांत। कहीं महाराज व दीदी सुन न ले।
हाँ,
जो सच तुमने आज तक छिपाया है वो जीवन के अंतिम क्षणों में उनके दिलों में चलती हुई कटार की भांति उतर न जाए।
हाँ।
आप उचित कह रही हैं भाभी। हाँ। अरे ये लीजिए, सामने से वे लोग आ भी रहे हैं।
कितना अभ्यास हो गया है इस मार्ग का, एक पग की भी त्रुटि नहीं होती।
ये जंगल है महाराज, शहर नहीं। बात बात में बदलना इसका स्वभाव नहीं है। लीजिए, आप पहुंचे। अपनी कुटिया के पास लगे आम के पेड़ों की सुगंध आ रही है।
प्रणाम महाराज, प्रणाम भाभी।
कौन?
प्रणाम।
संजय? कब आए भाई?
अभी कुछ समय पूर्व
अब क्या समाचार लाए हो संजय?
इस बार शुभ समाचार लाया हूं बड़ी भाभी।
हम्म।
हस्तिनापुर नरेश युधिष्ठिर के धर्मराज्य की चर्चा सभी दिशाओं में हो रही है। प्रजा सुखी एवं प्रसन्न है।
प्रजा महाराज धृतराष्ट्र के काल में भी सुखी थी। राजकुमार दुर्योधन स्वयं प्रजा के हित का ध्यान रखते थे।
किंतु उसी प्रजा को राजकुमार दुर्योधन के कारण ही अकारण युद्ध की आग में जलना भी पड़ा था भाभी।
संजय, क्या तुम्हारे लिए अप्रिय सत्य को भी निरंतर बोलना आवश्यक है?
क्षमा करें महाराज, पर महाभारत के महायुद्ध ने इस धरती पर विनाश की जो गहरी काली रेखाएं खींची थीं, आज अठारह वर्षों के बाद भी उन रेखाओं का प्रभाव फीका नहीं पड़ा है। मैं आज भी उन खंडित भवनों, विधवा नारियों तथा अनाथ अपंगों को देखकर आ रहा हूं जो युद्ध की विभीषिका के अनजाने शिकार रहे हैं।
अ, महाराज, अ, शाम होते ही देखिए ना, आपका वो प्रिय श्याम हिरण आ गया। पेड़ की ओट से कैसे सिर निकाल के आपकी ओर टुकुर टुकुर देख रहा है, मानो कोई शरारती बच्चा अपने पिता की गोद में चढ़ने का अ, चढ़ने का अवसर तलाश कर रहा हो।
यह भी तो पुत्र है मेरा, मेरा एक सौ एकवां पुत्र। आ, आजा आजा। अरे आ, आ गया मेरे लाल।
अरे वाह, गोद में बैठ गया।
चलो, महाराज का मन तो हल्का हुआ।
ये सही है भाभी, पशुओं के साथ हमारा निस्वार्थ प्रेम का संबंध होता है, इसलिए उनके साथ मन हल्का हो ही जाता है। चलिए महाराज, आप इस मृग शावक से खेलिए, तब तक मैं नदी तट से होकर आता हूं।
अ, मैं भी तनिक भोजन की व्यवस्था देख लूं।
हाँ हाँ।
गांधारी,
हम्म।
इस मृग शावक की आंखें कैसी हैं?
मुझे क्या पता महाराज, मेरी आंखों पर भी तो पट्टी बंधी है।
अरे हाँ, काश तुमने ऐसा वचन ना लिया होता तो कम से कम मुझे बता तो सकती कि इस छोटे से पुत्र का रंग कैसा है, बाल कैसे हैं, कैसा दिखता है ये। ए, ए शैतान, अधिक उछल कूद न कर, मैं तेरी प्रशंसा नहीं कर रहा हूँ।
अरे
ठहर ठहर, अरे नहीं मानता, उतार दूँगा तुझे गोदी से। हाँ
महाराज, कुंती से क्यों नहीं पूछ लेते इसके बारे में? वो तो देख सकती है, इसका पूरा रूप रंग बता देगी आपको।
हाँ, बता तो देगी, किंतु अपने पुत्र के विषय में सुनना अपनी पत्नी के मुख से अधिक सुखद लगता है। कुंती से पूछना होता तो मैं कब का पूछ लेता।
इस विषय में मैं असमर्थ हूँ महाराज। आपसे विवाह के अवसर पर मैंने स्वेच्छा से ये पट्टी आँखों पर बाँध ली थी।
बस यही कमी रह गई तुम्हारे वचन में। तुम्हें चाहिए था कि तुम अपनी आँखें खुली रखकर अपने पति की दृष्टि बनती, तब हमें दूसरों के बताए अर्ध सत्यों पर निर्भर नहीं रहना पड़ता। हमारे दृष्टिहीन होने की अनुभूति ने हमें इतना पर निर्भर कर दिया कि हम किसी लता की भांति सहारे के लिए अपने बलवान वृक्ष सरी के पुत्र को कसकर लिपट गए गांधारी।
ऐसा मत सोचिए महाराज।
उसको होने वाली किसी भी हानि से हमें अपना विनाश दिखाई देने लगा था। अगर तुम अपनी आँखें खुली रखती तो भरी सभा में द्रौपदी को यूँ अपमानित नहीं होने देती और तब न ये कुरुक्षेत्र का युद्ध होता।
अब अब इन सब बातों से क्या लाभ महाराज? जो होना था वो तो हो चुका। इतिहास के पृष्ठों का लेख मिटा सकना हमारे सामर्थ्य से बाहर की बात है। इस बात की समीक्षा आने वाली पीढ़ी को करने दे महाराज कि गांधारी ने गलत किया या सही।
हाँ, यही उचित है।
चलिए महाराज, कुंती हमारी प्रतीक्षा करती होगी।
हाँ, चलो। संजय, तनिक सुनो, दूर से कुछ विचित्र ध्वनि सुनाई दे रही है।
जी। हाँ महाराज, दूर कुछ पशुओं के झुंड भागते दिखाई दे रहे हैं। उन्हीं का शोर है महाराज ये।
पर अचानक ये पशु भागने क्यों लगे हैं?
अब यहाँ से तो कारण पता नहीं लग सकता महाराज। आप कहें तो वहाँ जाकर पता करूँ?
नहीं, कोई आवश्यकता नहीं है।
अरे, अब क्या हुआ? क्या पशुओं में भी युद्ध होने लगा? महाभारत होने लगा?
पशु बड़ी शीघ्रता से भागने लगे हैं। अरे अरे, वो दूर वहां धुआं कैसा उठ रहा है?
कहाँ संजय?
वो वहां उन पेड़ों के पीछे।
वो वो तो मुझे कुछ आग सी लग रही है।
हां भाभी, आग ही है। ये जंगल की आग है। कितनी तेजी से फैल रही है, इसीलिए ये पशु जान बचाकर भाग रहे हैं।
संकट के समय अपनी जान बचाने का अधिकार सभी को है।
संजय, कहीं ये आग इस दिशा में तो नहीं आ रही है?
आपका संदेह उचित है महाराज, ये आग हमारी दिशा में ही फैलती आ रही है। चलिए महाराज, चलिए, उठिए। हमें हमें शीघ्र ही किसी सुरक्षित स्थल पर पहुंच जाना चाहिए। उठिए महाराज, शीघ्रता कीजिए।
नहीं संजय, तुम लोग जाओ।
महाराज,
नहीं, इस भार स्वरूप जीवन में मुक्ति पाने का श्रेष्ठ अवसर आया है। मैं इस अवसर पर प्रस्थान नहीं करूंगा।
किंतु महाराज।
नहीं संजय, आज मुझे कोई संशय नहीं है। आज का यह अग्नि स्नान मेरी आत्मा को पवित्र कर देगा। अग्नि में अपने प्राणों की आहुति देकर अपने सभी दुखों, सभी त्रुटियों का परिष्कार करूंगा। आओ अग्निदेव, शीघ्र आकर अपने हवन कुंड में मेरी आहुति लो।
मैं भी आपका अनुकरण करूंगी महाराज।
भाभी, आप भी।
आप दोनों का मार्ग ही मैं भी ग्रहण करूंगी। बहुत दिन हो गए महाराज पांडु की सेवा में जाने की प्रतीक्षा करते हुए।
अगर आप सबकी यही इच्छा है तो मैं स्वयं को भी आपके निर्णय से जोड़ता हूं। मैं भी इसी अग्नि में देह त्याग करूंगा।
नहीं, ये उचित नहीं है संजय। तुम जाओ यहां से। तुम्हें अपने प्राणों की रक्षा करनी होगी। तुम हमारे संवाददाता हो। हमारे इस नश्वर संसार को छोड़ने का संवाद तुम्हें ही सबको सुनाना होगा।
ये नहीं होगा महाराज, मुझसे ये नहीं होगा।
तुम्हें जाना होगा संजय, तुम्हें जाना होगा। ये मेरा आदेश है, अंतिम आदेश।
महाराज, जो आज्ञा महाराज, प्रणाम। आप सबको मेरा अंतिम प्रणाम।
शीघ्रता करो संजय, अति शीघ्र, आग एकदम समीप आ चुकी है।
जाता हूं भाभी, जाता हूं।
जयश्री, आग बिल्कुल समीप आ गई है।
हाँ हाँ, मैं अनुभव कर रहा हूं तीक्ष्ण गर्मी दहकाए दे रही है ये।
धुएं से दम घुट रहा है महाराज।
आग को एकदम समीप आने दो, फिर धुआं नहीं लगेगा।
ये क्या, ये क्या, क्या कह रहे हैं महाराज? मृत्यु के क्षणों में भी विनोद।
हंसते हंसते मृत्यु का आलिंगन करना ही क्षत्रिय का धर्म है गांधारी।
महाराज, आग बस हमें छूने वाली है।
बैठो, सब पूर्व दिशा की ओर मुंह करके बैठो। योग समाधि लगानी है, जलने की पीड़ा को भूलना होगा।
ज्येष्ठ श्री, अग्नि देह जलाने लगी है।
शांत होकर कृष्ण का ध्यान करो, पीड़ाएं शांत होंगी।
हमारा
हमारा अंतिम प्रणाम
अंतिम प्रणाम
स्वीकार
स्वीकार
स्वीकार करो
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 माधव,
माधव।
माधव।
स्वीकार करो।